नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल हेलो Teacher में। पिछले दो video में labour laws के ऊपर जिधर question बने थे, question 100 देखे थे। पहले video में पचास question, दूसरे video में पचास question। तो labour laws की जो सीरीज है, इस सीरीज के अंदर 300 से साढ़े तीन question आपके कवर होने वाले हैं। 300 से साढ़े तीन सौ question में जितने भी आपको labour laws है, फोर labour laws जो है एग्जाम में, उन फोर labour laws के ऊपर सभी सभी मैक्सिमम question यहाँ पे कवर हो रहे हैं। पिछली video का जो लास्ट question था, welfare is not part of the factory act 1948, ये जो स्टेटमेंट दिया था सही था या गलत था ये अपने को बताना था, तो ये स्टेटमेंट हो गया था गलत, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 101 है, the district magistrate can not become a inspector as per the act. Option number A में दिया है ट्रू और ऑप्शन नंबर बी में दिया है फॉल्स। ये भी एक स्टेटमेंट है, the district magistrate can not become an inspector as per the factory act. इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फॉल्स। ठीक है, इसके बाद अगला question है, question नंबर 102 है, as per the act the floor of every work room should be cleaned once every. Option number A में दिया है डे, बी में दिया है मंथ, सी में दिया है वीक और डी में दिया है हार। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C week. Factory act के हिसाब से जो फ्लोर है, जो फ्लोर होता है, फर्श फर्श जो होती है अपनी वर्क प्लेस की, वो कब क्लीन होना चाहिए, तो वीक में कम से कम एक बार क्लीन होना चाहिए। वर्क रूम जो है वो वीक में एक बार कम से कम क्लीन होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 103 है, the power of inspector is discuss under of the factory act 1948। Option number A में दिया है सेक्शन 9, बी में दिया है सेक्शन 10, ऑप्शन नंबर सी में दिया है सेक्शन 11 और ऑप्शन नंबर डी में दिया है सेक्शन 12। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A section 9। इसके बाद अगला question है, question नंबर 104 है। question नंबर 104 है, 104 है, under minimum wages act an adult means a person who has completed a certain age. Option number A में दिया 18 ईयर्स, ऑप्शन नंबर बी में दिया 15 ईयर्स, ऑप्शन नंबर सी में दिया है 16 ईयर और ऑप्शन नंबर डी में दिया है 19 ईयर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A 18 year. ठीक है, इसके बाद जो अगला question है, Question number one zero six है, एक सौ छः नंबर का question है, एक सौ छः नंबर का question है, the labour of industrial problems increase when major industries came into existence followed by technology of mass production in the yearly. Option number A में दिया है eighteen century, option number B में दिया है नाइनटीन सेंचुरी, ऑप्शन नंबर सी में दिया है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी और ऑप्शन नंबर डी में दिया है ट्वेंटी सेंचुरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D twenty century. इसके बाद जो अगला question है question number one zero seven है, एक सौ सात नंबर का question है, the code of discipline dash return the faith of the parties in voluntary arbitration. इसका जो ऑप्शन दिया है ऑप्शन नंबर ए में दिया है nineteen twenty three, option number B में दिया है nineteen forty two, option number C में दिया है नाइनटीन फिफ्टी एट और ऑप्शन नंबर डी में दिया है नाइनटीन सेवन नाइनटीन फोर्टी सेवन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नाइनटीन फिफ्टी एट। इसके बाद जो अगला question है question number one zero eight है, एक सौ आठ नंबर का question है, the first factory act was enacted in. तो पहला जो factory act है कब इनेक्ट हुआ था, ये question नंबर एक सौ आठ में पूछा गया है। ऑप्शन नंबर ए में दिया अठारह अठारह सौ इक्यासी, ऑप्शन नंबर बी में दिया अठारह सौ पंचानवे, ऑप्शन नंबर सी में दिया अठारह सौ सत्तानवे और ऑप्शन नंबर डी में दिया अठारह सौ पचासी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ इक्यासी। इसके बाद जो अगला question है question number one zero nine है। Question number one zero nine है, who is an adult as per Factory Act 1948। Factory Act 1948 के हिसाब से जो है अडल्ट किसे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है who has completed 18 years of, option number B में दिया है who is less than 18 years age, option number C में दिया है who is more than 14 years और ऑप्शन नंबर डी में दिया है who is more than 15 years. इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A who is who has completed 18 years of, मतलब जिसने अपनी आयु के 18 साल पूरे किए हो उसको अपन factory act 1948 के हिसाब से अडल्ट मान सकते हैं। इसके बाद जो अगला question है question number one one zero है, एक सौ दस नंबर का question है, a person who has ultimate control over the affairs of the factory under Factory Act 1948 is called as. Option number A में दिया ऑक्यूपायर, ऑप्शन नंबर बी में दिया है मैनेजर, ऑप्शन नंबर सी में दिया है चेयरमैन और ऑप्शन नंबर डी में दिया है मैनेजिंग डायरेक्टर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऑक्यूपायर।
इसके बाद अगला question है, question नंबर 111 है। Question नंबर 111 है, the space for every worker employed in the factory after the commencement of Factories Act 1948 should be dash cubic metre. Option number A में दिया है 9.9 मीटर, ऑप्शन नंबर बी में दिया है 10.2 मीटर, ऑप्शन नंबर सी में दिया है 14.2 मीटर और ऑप्शन नंबर डी में दिया है 13.2 मीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 14.2 क्यूबिक मीटर। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर होने वाला है आपका 112। Question नंबर 112 में जो दिया है, the provision for cooling water during hot weather should be made by the organisation if it employs dash dash or more employees. Option number A में दिया है 200, ऑप्शन नंबर बी में दिया है 250, ऑप्शन नंबर सी में दिया है 300 और ऑप्शन नंबर डी में दिया है 150। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 250। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 113 है, who is an adolescent as per Factory Act 1948। Option number A में दिया है who has completed 17 year, option number B में दिया है who is less than 18 years of age, option number C में दिया है who has completed 15 years but less than 18 years और ऑप्शन नंबर डी में दिया है नन ऑफ this. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C who has completed 15 years but less than 18 years. तो factory act 1948 के हिसाब से जो एडोलसेंट किसे कहा जाएगा, तो जिसने अपने आयु के 15 साल पूरे किए हो लेकिन 18 साल उसके पूरे होने के हो। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 114 है, which one of the following is not a welfare provision under Factory Act 1948। Option number A में दिया है कैंटीन, ऑप्शन नंबर बी में दिया है क्रेचेस, ऑप्शन नंबर सी में दिया है फर्स्ट एड और ऑप्शन नंबर डी में दिया है ड्रिंकिंग वाटर। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D drinking water. इसके बाद अगला question है, question नंबर 115 है। Question नंबर 115 में दिया है first aid box is do is to be provided for a person. First aid जो बॉक्स है वो कब कितने पर्सन मतलब कितने लोग समाविष्ट होने के बाद प्रोवाइड करना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए में दिया है वन एक सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर बी में दिया है एक सौ पैंतीस, ऑप्शन नंबर सी में दिया एक सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी में दिया एक सौ साठ। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 150। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 116 है, safety officer are to be appointed if organisation is engaging five or more employees. और इसका जो ऑप्शन ए में दिया है 1000 एम्प्लॉयज, बी में दिया है 2000 एम्प्लॉयज, सी में दिया है 500 एम्प्लॉयज और डी में दिया है 750 एम्प्लॉयज। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1000 एम्प्लॉयज। 1000 एम्प्लॉयज होने के बाद जो है सेफ्टी ऑफिसर नियुक्त करना ऑर्गेनाइजेशन को कंपलसरी हो जाता है। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 117 है, Canteen is to be provided if engaging employees more than person. Option number A में दिया है दो सौ पचास, बी में दिया है दो सौ तीस, सी में दिया है तीन सौ और डी में दिया है दो सौ पचहत्तर। तो कैंटीन फैसिलिटी दो सौ पचास वर्कर होने के बाद जो है दो सौ पचास एम्प्लॉय होने के बाद प्रोवाइड करने पड़ते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो सौ पचास। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर एक सौ अठारह है। Leave with wages is allow for employees if the they work for day in a month. Option number A में दिया है पंद्रह, बी में दिया है पच्चीस, सी में दिया है बीस और डी में दिया है अट्ठाईस। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ट्वेंटी। ठीक है, इसके बाद जो अगला question है, question नंबर एक सौ उन्नीस है। question नंबर एक सौ उन्नीस है, welfare officer are to be appointed if organisation is engaging dash or more employees. जो वेलफेयर ऑफिसर है वो कितने एम्प्लॉयज होने के बाद जो है ऑर्गेनाइजेशन को अपॉइंटमेंट करना पड़ता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है पाँच सौ, ऑप्शन नंबर बी में दिया है दो सौ पचास, ऑप्शन नंबर सी में दिया है छः सौ और ऑप्शन नंबर डी में दिया है सात सौ पचास। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाँच सौ। इसके बाद अगला question है, question नंबर एक सौ बीस है, the ambulance room is to be provided if engaging employees more than. कितने एम्प्लॉयज ज़्यादा से कम से कम कितने एम्प्लॉयज होने पर जो है एम्बुलेंस रूम के प्रोवाइड करना पड़ता है एम्प्लॉयज़ को। तो वो है ऑप्शन नंबर ए में दिया है चार सौ, बी में दिया है तीन सौ पचास, डी सी में दिया है पाँच सौ और डी में दिया है चार सौ पचास। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाँच सौ। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर एक सौ इक्कीस होने वाला है। question नंबर एक सौ इक्कीस है, creches is to be provided if or more lady employees are engage. Option number A में दिया है twenty five, option number B में दिया है thirty two, option number C में दिया है थर्टी और ऑप्शन नंबर डी में दिया है फोर्टी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी थर्टी, लेकिन अब ये फिफ्टी थर्टी को चेंज करके फिफ्टी कर दिया गया है। ठीक है, तो जो नया अमेंडमेंट है वो उसके हिसाब से पचास होना चाहिए, जो पुराना था उसके हिसाब से तीस होना चाहिए। आप ध्यान में रखिए कि अगर question आता है जिसमें ऑप्शन तीस आता है और पचास का ऑप्शन नहीं रहता है तो आपको तीस क्लिक करना है, लेकिन तीस और पचास दोनों का ऑप्शन आता है तो आपको पचास क्लिक करना है। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर एक सौ बाईस है, an adult worker can up to hours in day as per factory act nineteen forty eight. Option number A में दिया है एट, बी में दिया है नाइन, सी में दिया है टेन और डी में दिया है ट्वेल्व। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नाइन।
इसके बाद जो अगला question है question number 123 है। Obligations of worker under the Factory Act 1948 was discuss in section, printing mistake है, ठीक है। Obligation of workers under the Factory Act 1948 was discussed in section, option number A में दिया 78, बी में दिया 101, ऑप्शन नंबर सी में दिया 1 ऑप्शन नंबर सी में दिया triple one, option number D में दिया 19 है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C triple one एक सौ ग्यारह। इसके बाद जो अगला question है question नंबर एक सौ चौबीस है। The term sabbatical is connected with, the term sabbatical is connected with, option number A में दिया paid leave for study, option number B में दिया paternity leave, option number C में दिया मेटर्निटी लीव और ऑप्शन नंबर डी में दिया क्वारंटाइन लीव। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A paid leave for study. इसके बाद अगला question है question number one two one एक सौ पच्चीस है। Question number one twenty five है। Section forty nine of the Factory Act nineteen forty eight says about, question number one twenty five है section forty nine of the Factory Act nineteen forty eight says about, option number A में दिया welfare officer, option number B में दिया है कैंटीन, ऑप्शन नंबर सी में दिया है रेस्ट रूम और ऑप्शन नंबर डी में दिया है क्रेच। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A welfare officer. इसके बाद अगला question है question number one two six है, एक सौ छब्बीस है, वन ट्वेंटी सिक्स जो question number है। Section two K of the Factory Act nineteen forty eight says about, option number A में दिया manufacturing process, option number B में दिया फैक्ट्री, ऑप्शन नंबर सी में दिया वर्कर और ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A manufacturing process. इसके बाद जो अगला question है question number one twenty seven है, एक सौ सत्ताईस नंबर का question है। If the factory employs more than if the factory employs more than one thousand workers they should appointed qualified dash to carry out the prescribed duties. Option number A में दिया safety officer, option number B में दिया welfare officer, option number C में दिया सिक्योरिटी ऑफिसर और ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ this. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A safety officer, ठीक है। इसके बाद जो अगला question है question नंबर एक सौ अट्ठाईस है, वन ट्वेंटी एट नंबर का question है। For contravention of provision of Factory Act of rules the occupier shall liable for punishment up to, option number A में दिया टू इयर्स और fine up to one lakh और बोथ, ऑप्शन नंबर बी में दिया सिक्स मंथ और fine up to ten thousand और बोथ, ऑप्शन नंबर सी में दिया थ्री ईयर ऑफ फाइन टेन थाउजेंड और बोथ, ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ this. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये question रिपीट हो रहा है, इससे पहले भी ये question हो चुका है और इसमें जो अभी नया अमेंड हो गया है वो है दो लाख रुपए का, ठीक है।
एक लाख को बदल के यहाँ पे दो लाख कर दिया गया है, दो ईयर्स और दो लाख रुपए की सज़ा या दोनों एक साथ हो सकता है। इसके बाद जो अगला question है, question number one twenty nine है। Manager of every factory should send annual report to the inspect inspectorate of factories containing details like number of workers employed, live with wages, safety officer, ambulance room, canteen, shutter, accident in form number dash on on or before thirty first January. ये भी question repeat हो चुका है, रिपीट हो रहा है। ऑप्शन नंबर ए में दिया form number twenty two, option number B में दिया form number twenty one, option number C में दिया फॉर्म नंबर ट्वेंटी फाइव ए और ऑप्शन नंबर डी में दिया फॉर्म नंबर ट्वेंटी फाइव बी। तो रिपीट question है तो इसका आंसर आपको ज़रूर आता होगा अगर आपने video देख लिया होगा तो। अगर नहीं देखा होगा तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे दोनों video के पहले वाले, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A form number twenty two. बीच बीच में जो question है लिए हुए question आएंगे, रिपीटेड question आएंगे, तो इसका आंसर आपको इजीली आ जाएगा और आपका रिवीजन भी हो जाएगा। इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन थर्टी है, एक सौ तीस नंबर का question है। If any employee found violating the section twenty of factory act nineteen forty eight shall be fine up to shall be fine up to R S, option number A में दिया आर एस टेन, बी में दिया आर एस फाइव, सी में दिया आर एस फिफ्टीन और ऑप्शन नंबर डी में दिया है आर एस ट्वेंटी। ये भी question रिपीट है, इसका जो आंसर हो जाएगा option number B correct answer हो जाएगा। इसके बाद जो अगला question है question number one thirty one है। Section forty one G of the factory act nineteen forty eight say about. Option number A में दिया facing of machineries, option number B में दिया facing of machineries, option number C में दिया work on near machinery in motion, option number D में दिया workers participation in the safety management. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D workers participation in safety management. इसके बाद जो अगला question है question number number thirty two है। Who is who is responsible for payment to person employed by him in a factory under the Payment of Wages Act 1936? Option number A में दिया account manager, option number B में दिया H R manager, option number C में दिया मैनेजर और ऑप्शन नंबर डी में दिया owner. Who is the responsible for payment to person employed by him in a factory under the Payment of Wages Act 1936? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए हो जाना हो जाना चाहिए था मैनेजर, लेकिन इसमें दिया एक्यूपायर और सॉरी ओनर दिया है, तो इसका जो आंसर है वो मेरे हिसाब से सी सही होना चाहिए।
फिर भी इसको कंफर्म करके मैं आपको कल बताता हूँ, ठीक है। तो इसका जो आंसर मेरे हिसाब से सही होना चाहिए, इसमें दे दिया है, कल कंफर्म करके बताता हूँ। इसके बाद जो अगला question है question number one thirty three है, एक सौ तैंतीस नंबर का question है। The applicant occupier who propose the start the factory should submit the option number, ये भी question रिपीट हो रहे हैं, सभी question लगभग लगभग रिपीट हो रहे हैं यहाँ पे इस video में। ऑप्शन नंबर ए में दिया फॉर्म नंबर वन, बी में दिया फॉर्म नंबर टू, सी में दिया फॉर्म नंबर टू ए, option number D में दिया फॉर्म नंबर वन ए। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B form number two. Question repeat हो रहा है, इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और मेरा भी रिवीजन हो जाएगा पढ़ाने का, ठीक है। तो question रिपीट हो रहे हैं तो उसमें जो दिक्कत वाली बात ये है कि अपन जो question पहले पढ़ चुके उसको और पढ़ रहे हैं, तो रिवीजन ही हो रहा है एक तरह से तरीके से, ठीक है। इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन थर्टी फोर है। The licence fee can be paid to get a licence for a factory maximum up to option number A में दिया वन ईयर ओनली, बी में दिया टू ईयर ओनली, सी में दिया थ्री ईयर ओनली और ऑप्शन नंबर डी में दिया फाइव ईयर ओनली। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फाइव ईयर ओनली। देखते हैं आगे, अगर रिपीटेड question आएगा तो उसको स्किप करके अगले question लेंगे। अगला question है question नंबर वन थर्टी फाइव है। The occupier has be has to submit the documents on the before dash of every year और every year to renewal of a licence for a factory. Option number A में दिया thirty first March of every year, option number B में दिया thirty first December of every year, option number C में दिया thirty first October of every year, option number D में thirty first April of every year. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा thirty first October of every year. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन थर्टी सिक्स है। The renewal application for a licence submitted after December thirty first of the every year shall pay the licence amount. Option number A में दिया ten percent of the licence fees, option number B में दिया twenty percent of the licence fee, option number C में दिया thirty percent of the licence fee और ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B twenty percent of the licence fee. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन थर्टी सेवन है। The the section twenty of the factory act discusses about option number A में दिया ड्रिंकिंग वाटर, बी में दिया लाइटिंग, सी में दिया स्पीटोन और ऑप्शन नंबर डी में दिया लैट्रिन एंड यूरिनल्स। इसका जो कर, करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्पीटोन। इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन थर्टी एट है। The employment of young person and dangerous machine shall be prohibited the section dash of the factory act nineteen forty eight.
ऑप्शन नंबर ए में दिया सेक्शन 21, बी में दिया सेक्शन 22, सी में दिया सेक्शन 23 और डी में दिया सेक्शन 24। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C section 23। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number number 39 है, सूटेबल गॉगल्स, ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इसको स्किप कर लेते हैं। ये भी क्वेश्चन रिपीट है। 141 नंबर का जो क्वेश्चन है, an accident report shall be, ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इसको भी स्किप कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है 142, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। इसके बाद जो 143 नंबर का क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। तो 150 तक देखते हैं। ये क्वेश्चन देख लेते हैं। 146 नंबर का जो है, where dash or more worker are employed in the factory there then there shall be a safety committee in the factory. Option number A में दिया 100 or more worker, option number B में दिया 150 or more worker, option number C में दिया 200 or more worker, option number D में दिया 250 or more worker. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D 250 or more worker. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 147 है, section one four section forty one G of the factory act discuss about the workers participate in management. Option number A में दिया सेक्शन 40, ऑप्शन नंबर बी में दिया सेक्शन 41 एच, ऑप्शन नंबर सी में दिया सेक्शन 41 जी और ऑप्शन नंबर डी में दिया सेक्शन 41 एफ। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सेक्शन 41 जी। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 148 है, section 19 of factory act discuss about the option number A में दिया है ड्रिंकिंग वाटर, बी में दिया है लाइटिंग, सी में दिया है लैट्रिन एंड यूरिनल और ऑप्शन नंबर डी में दिया है आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन। तो ये क्वेश्चन नहीं है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C latrine and urinal. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 149 है, section of the factory act discuss about the nomination of the manager of a factory. तो यहाँ से नए क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 149 है, section of the factory act discussion about the nomination of the manager of a factory. Option number A में दिया section seven E, option number B में दिया section seven F, option number C में दिया section seven G, option number D में दिया सेक्शन सेवन डी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B section seven F. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150 है, a general manager of a company can be appointed as an occupier of company. ये जो स्टेटमेंट है सही स्टेटमेंट है कि गलत स्टेटमेंट है बताना है अपने को। ऑप्शन नंबर ए जो क्वेश्चन नंबर 150 है, general manager of a company can be appointed as an occupier for a company, ये ट्रू है कि फॉल्स है बताना है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, और तीसरा भी दिया है इसमें कांट से मतलब बता नहीं सकते, स्टेटमेंट ये है बी, बी मतलब स्टेटमेंट का है, फॉल्स स्टेटमेंट है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question नंबर 151 है। Question नंबर 151 है section dash of the factory act say about the definition for a factory. Option number A में दिया है सेक्शन 2 के, ऑप्शन नंबर बी में दिया है सेक्शन 2 1, ऑप्शन नंबर सी में दिया है सेक्शन 2 एम और ऑप्शन नंबर सी में दिया है सेक्शन 2 एन। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C section 2 M. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question नंबर 152 है, the factories employing more than 1000 worker are required to submit her plan for approval to. Option number A में दिया है deputy chief inspector of factories, option number B में दिया है joint chief inspector of factories, option number C में दिया है चीफ इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज और ऑप्शन नंबर डी में दिया है additional chief inspector of factories. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C chief inspector of factories. इसके बाद अगला क्वेश्चन है question नंबर 153 है। Question नंबर 153 है under the section 41 A of the factory act the site appraisal C committee shall be constitute once in dash year under the chairmanship of chief inspector of factories. Option number A में दिया once in 5 year, option number B में दिया once in 2 year, option number C में दिया once in 3 year, option number D में दिया once in a year. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A once in 5 year. इसके बाद अगला क्वेश्चन है question नंबर 154 है। Uh, 40B of the Factories Act discuss about the appointment of. Option number A में दिया है welfare officer, option number B में दिया है मैनेजर, ऑप्शन नंबर सी में दिया है सेफ्टी ऑफिसर और ऑप्शन नंबर डी में दिया है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C safety officer. इसके बाद अगला क्वेश्चन है question नंबर 155 है the occupier shall liable for punishment imprisonment for term of dash or fine dash or both for failure to com-, comply with the provision of Factory Act. Option number A में 2 year fine RS 1 lakh, 2 years fine RS 1 lakh. Option number B दिया 1 year fine RS 10,000. Option number C में दिया 6 month fine RS 50,000 और ऑप्शन नंबर डी में दिया 1 year fine 1 lakh. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A 2 year fine RS 1 lakh. इसका जो अगला क्वेश्चन है question नंबर 156 है to close down a factory the occupier has to give. Question number 156 है to close down a factory the occupier has to give dash days notice to the authorities. Option number A में दिया है 30 days, option number B में दिया है 60 डेज, ऑप्शन नंबर सी में दिया है 90 डेज और ऑप्शन नंबर डी में दिया है 14 डेज। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B 60 days. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question नंबर 157 है If an employee eligible that he was working for the employer and the employee definition is who has to prove this act. Option number A में दिया एम्प्लॉयर, बी में दिया एम्प्लॉय, सी में दिया अथॉरिटी और डी में दिया एम्प्लॉयर एंड अथॉरिटी। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एम्प्लॉय। इसके बाद जो अगला question है question नंबर 158 है, एक सौ अट्ठावन नंबर का जो question है, the annual return under the factory act shall be submitted to inspector of factory on or before. Option number A में दिया thirty first January, option number B में दिया thirty first December, option number C में दिया थर्टी अप्रैल और ऑप्शन नंबर डी में दिया थर्टी वन मार्च। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A thirty one January. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन फिफ्टी नाइन है, the licence fee for the factory employee five hundred workers using two fifty horse power is R S. Option number A में दिया R S twelve thousand, option number B में दिया R S eighteen thousand, option number C में दिया आर एस ट्वेंटी फोर थाउजेंड और ऑप्शन नंबर डी में दिया आर एस थर्टी थाउजेंड। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C R S twenty four thousand. इसके बाद अगला question है question नंबर वन सिक्सटी है, एक सौ साठ नंबर का question है, the examination of eye sight of curtain workers under the factory act shall be done at least once in every month. Option number A में दिया सिक्स मंथ, बी में दिया ट्वेल्व मंथ, सी में दिया एटीन मंथ और ऑप्शन नंबर डी में दिया ट्वेंटी फोर मंथ। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D twenty four month. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन सिक्सटी वन है, the number of elected workers in the canteen managing committee shall not be more than dash or less than dash. Option number A में दिया more than five or less than two, option number B में दिया more than twenty or less than ten, option number C में दिया मोर देन फिफ्टीन और लेस देन टेन और ऑप्शन नंबर डी में दिया मोर देन टेन और लेस देन फाइव। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A more than five और लेस देन टू। इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन सिक्सटी टू है, question number one sixty two है, the term of office of the canteen committee is dash year. Option number A में दिया वन ईयर, बी में दिया टू ईयर, सी में दिया थ्री ईयर और ऑप्शन नंबर डी में दिया फोर ईयर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B two years. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन सिक्सटी थ्री है, the occupier of every factory employing dash or more worker shall plant and maintain tree within the premises of the factory. Option number A में दिया five hundred worker, option number B में दिया टू फिफ्टी वर्कर, ऑप्शन नंबर सी में दिया टू हंड्रेड वर्कर, ऑप्शन नंबर डी में दिया वन हंड्रेड वर्कर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D one hundred worker. इसके बाद जो अगला question है question नंबर वन सिक्सटी फोर है, by an sorry question number sixty four है, by an amendment act of nineteen eighty seven in factory act nineteen forty eight who is to be appointed as an occupier.
Option number A में दिया है मैनेजर, बी में दिया है general manager, option number C में दिया है human resource manager, option number D में दिया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D board of directors. इसके बाद जो अगला question है question number 165 है, if the factory employs more than 1000 worker they should appointed qualifying dash to carry out the prescribed duties. Option number A में दिया safety officer, option number B में दिया welfare officer, option number C में दिया सिक्योरिटी ऑफिसर और ऑप्शन नंबर डी में नन ऑफ दिस। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A safety officer. इसके बाद जो अगला question question number 166 है, obligation of worker under the factory act 1948 was discuss in section. Option number A में दिया 78, ऑप्शन नंबर बी में दिया 101, ऑप्शन नंबर सी में दिया 111, ऑप्शन नंबर डी में दिया 99। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 111। इसके बाद जो अगला question है question number है one seventy one sixty seven, the term question number 167 है, the term sabbatical is the connected with. Option number A में दिया paid leave for study, option number B में दिया paternity leave, option number C में दिया maternity leave, option number D में दिया क्वारंटाइन लीव। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A paid leave for study. इसके बाद जो अगला question है question number 168 है, section one section 14 of the factory act 1948 से अबाउट। ऑप्शन नंबर ए में दिया welfare officer, option number B में दिया कैंटीन, ऑप्शन नंबर सी में दिया रेस्ट रूम और ऑप्शन नंबर डी में दिया क्रेच। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A welfare officer. इसके बाद जो अगला question है question number 178 section two K of the factory act 1948 से अबाउट। ऑप्शन नंबर ए में दिया मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, बी में दिया फैक्ट्री, सी में दिया वर्कर और डी में दिया नॉन ऑफ दिस. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A manufacturing process. ये भी रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद जो अगला question है question number 171 है, ये रिपीट हो रहा है question, तो इसको स्किप कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद जो 175 का नंबर का question है नया है, इसको ले लेते हैं। Question number 175 है, the statutory minimum bonus is option number A में दिया 8.33, बी में दिया 10%, सी में दिया 24% और ऑप्शन नंबर डी में दिया 20%। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 20%। इसके बाद जो अगला question है question number 176 है, under the factory act no worker is permitted to the work for more than hours in a day. Option number A में दिया 8, ऑप्शन नंबर बी में दिया 9, सी में दिया 10 और डी में दिया 24। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 9। इसके बाद जो अगला question है question number 178 है, under the factory act white washing of the factory Under the factory act with washing of the factory building should be carry out every month. Option number A में दिया ट्वेल्व, बी में दिया ट्वेंटी फोर, सी में दिया ट्वेंटी सिक्स और डी में दिया है फोर्टीन। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोर्टीन। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one seventy nine है, repairing और varnishing under the factory act required to be carried out in every year. Option number A में दिया फाइव, बी में दिया टेन, सी में दिया थ्री और डी में दिया वन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर फाइव, ये फाइव। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty है, एक सौ अस्सी नंबर का क्वेश्चन है। An employee whose salary does not exceed dash is eligible for bonus under the payment of bonus act. Option number A में दिया है पैंतीस सौ रुपये, ऑप्शन नंबर बी में दिया है पच्चीस सौ रुपये, ऑप्शन नंबर सी में दिया है छः सौ, छः हज़ार पाँच सौ रुपये और ऑप्शन नंबर डी में दिया है दस हज़ार रुपये। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पैंतीस सौ रुपये, तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty one है, employee provident fund and miscellaneous provision act 1952 is applied to establishment employing not less than. Option number A में दिया टेन एम्प्लॉय, बी में दिया ट्वेंटी एम्प्लॉय, सी में दिया फिफ्टी एम्प्लॉय और डी में दिया हंड्रेड एम्प्लॉय। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B twenty employee. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty two है, under the P F act 1952 insurance fund means. Option number A में दिया है unit linked insurance plan, option number B में दिया है deposit linked insurance fund, option number C में दिया employees group accident insurance, option number D में दिया मेडिकल इंश्योरेंस फंड। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B deposit linked insurance fund. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty three है, the scheme define under section two one B और the P F act 1952 is. Option number A में दिया pension scheme, option number B में दिया provident fund scheme, option number C में दिया फैमिली पेंशन स्कीम और ऑप्शन नंबर डी में दिया है इंश्योरेंस स्कीम। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D insurance scheme. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty four है, the section two one A of P F act 1952 define. Option number A में दिया मेंबर, बी में दिया इंश्योरेंस, ऑप्शन नंबर सी में दिया इंश्योरेंस फंड और ऑप्शन नंबर डी में दिया नन ऑफ दिस। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C insurance fund. इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है question number one eighty five है, the insurance scheme is form under sub section one of the section of the P F act 1952। Option number A में दिया eight one sorry eight A, option number B दिया है सेवन बी, ऑप्शन नंबर सी में दिया सिक्स सी, ऑप्शन नंबर डी में दिया फाइव डी। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C six C.
इसके बाद जो अगला question है, question number रहने वाला है आपका 186। The term member is defined in the section dash of the PF Act 1952। इसमें जो ऑप्शन दिया, ऑप्शन ए में दिया टू यू, बी में दिया two small U, option number C में दिया टू एम और ऑप्शन नंबर डी में दिया टू पी। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा A two big capital U. ठीक है, इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 187 है, section two K A of the PF Act 1952 defines. Option number A में दिया occupier of the factory, B में दिया पेंशन फंड, सी में दिया एस्टेब्लिशमेंट और ऑप्शन नंबर डी में दिया पेंशन स्कीम। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B pension fund. इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 188 है, the employees pension fund is establish under sub section 2 of the section. Option number A में दिया है एट ए, बी में दिया सेवन ए, सी में दिया सिक्स ए और डी में दिया फाइव ए। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C six A. इसके बाद अगला question है, question नंबर 189 है, section two K B of the PF Act 1952 define. Option number A में दिया रिकवरी अमाउंट, बी में दिया recovery office, option number C में दिया recover officer, option number D में दिया रिपेमेंट अमाउंट। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C recover officer. इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 190 है, section 2 sub section 11 of the factory PF Act 1952 defines. Option number A में दिया है सुपरनेशन, ऑप्शन नंबर बी में दिया annual salary, option number C में दिया स्कीम पॉलिसी और ऑप्शन नंबर डी में दिया रिकवरी। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सुपरनेशन। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 191 है, the employees provident funds appellate tribunal which is constitute under section seven zero is define under which section. Option number A में दिया टू जे, ऑप्शन नंबर बी में दिया टू के, ऑप्शन नंबर सी में दिया to one, option number D में टू एम। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D two M. इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 192 है, section 2 sub section 1 of the payment of bonus act 1965 define. Option number A में दिया अकाउंटिंग ईयर, बी में दिया allocable surplus, option number C में दिया appropriate government, option number D में दिया अवेलेबल सरप्लस। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number A accounting year. इसके बाद अगला question है, question नंबर 193 है, the term agriculture income is defined under. Option number A में दिया section 2 sub section 3, option number B में दिया section 2 sub section 5, option number C में दिया section 2 sub section 2, option number D में दिया सेक्शन 2 सब सेक्शन 4। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C section 2 sub section 2। इसके बाद जो अगला question है, question नंबर 194 है, the available surplus is computed under which section of the act. Option number A में दिया सेक्शन 2, बी में दिया सेक्शन 3, सी में दिया सेक्शन 4 और डी में दिया सेक्शन 5। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number D section 5। इसके बाद अगला question है, question नंबर 195 है, Banking company define same as under section 5 of the option number A में दिया bank and financial institution act 1949। इसके बाद जो ऑप्शन नंबर बी है बैंकिंग कंपनीज एक्ट 1949। इसके बाद जो सी है फाइनेंशियल कॉरपोरेशन कंट्रोलिंग एक्ट 1973 और ऑप्शन नंबर डी में दिया reserve bank of India regulation act 1963। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number B banking companies act 1949। इसके बाद जो अगला question है question number nine one ninety six है, definition of company under the act is same as define of company under dash of the companies act 1956। तो कंपनीज एक्ट अपने को है नहीं, फिर भी थोड़ा question इसके देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया section 2, option number B में दिया सेक्शन 3, ऑप्शन नंबर सी में दिया सेक्शन 4, ऑप्शन नंबर डी में दिया सेक्शन 1। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सेक्शन 3। इसके बाद जो अगला question है question नंबर 197 है, cooperative society is defined under option number A में दिया section 2 sub section 8, option number B में दिया section 2 sub section 9, option number C में दिया सेक्शन 2 सब सेक्शन 10 और ऑप्शन नंबर डी में दिया section 2 sub section 11। Important question है, रिपीट हो चुका है बहुत से एग्जाम में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा option number C section 2 sub section 10। इसके बाद जो अगला question है question नंबर 198 है, as per factory act factory means any premises including the premises therefore where or more worker are working or were working on any day of the preceding 12 months and in any part of which a manufacturing process is being carried on with without the aid of power or is ordinarily so carried on. Option number section 2M है। ऑप्शन नंबर ए में दिया 10, बी में दिया 20, सी में दिया 50 और डी में दिया 100। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number 20 B, B option हो जाएगा 20, विदाउट पावर 20 है और विद पावर 10 है, ठीक है। इसके बाद जो अगला question है question नंबर 199 है, As per the Factory Act, adult means a person who has completed his dash year of age. Option number A में दिया 15, बी में दिया 16, सी में दिया 17 और डी में दिया 18। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 18। इसके बाद जो अगला question है video का लास्ट question है question नंबर 200 है, as per factory act adolescent means a person who has completed his years of age but has not completed his years. Section 2B है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है twelfth year, option twelfth year, option number B में दिया, सॉरी ऑप्शन नंबर ए में दिया ट्वेल्थ और दूसरा दिया 18, ऑप्शन नंबर बी में दिया 15, twenty first, option number C में दिया 15, 18 और ऑप्शन नंबर डी में दिया 16, 19। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number C 15, 18। As per factory act adolescent means a person who has completed his Fifteenth years of age but has not completed his eighteen year. ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो factory act के हिसाब से जो एडोलेसेंट किसे कहा जाता है, जिसने अपनी एज के जो है पंद्रह साल पूरे किए हो लेकिन अठारह साल पूरे नहीं किए हो, उसको एडोलेसेंट कहा जाता है। तो इसी के साथ यहाँ पे दो सौ क्वेश्चन अपने पूरे हो जाते हैं। M C Q question important important M C Q question है सभी labour laws के ऊपर जो एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जाने वाले हैं। ये जो सभी क्वेश्चन है किसी ना किसी एग्जाम में एक बार पूछे जा चुके हैं और रिपीट हो रहे हैं, तो इसी के ऊपर अपन video बना रहे हैं। तो यहाँ पे पहला पार्ट जो था पचास क्वेश्चन का था, दूसरा पचास क्वेश्चन का था, तीसरा पार्ट जो हो गया अपना सौ क्वेश्चन का हो गया और बाकी का बचा कुचा क्वेश्चन अगले पार्ट में लेंगे। आगे तक अभी तक आपने हमारे चैनल Hello Teacher को अगर सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक क्लिक कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। Thank you. Bell icon को क्लिक कर लीजिए। Thank you और धन्यवाद। मिलते हैं अगले video में। शुभ रात्रि।